आज हम डिस्कस करेंगे ultra wideband system. Ultra wideband system basically एक ऐसी वायरलेस technology है जिसमें हम सिग्नल को ट्रांसमिट करेंगे बहुत हाई बैंडविड्थ में, बहुत हाई बैंडविड्थ में ट्रांसमिट, और पावर रखेंगे बहुत कम, लो पावर। सिग्नल की बैंडविड्थ रखेंगे हम बहुत ज़्यादा और पावर रखेंगे हम बहुत कम। चलो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं हम डायग्राम की हेल्प से। ये हमारा ultra wideband system है और ये हमारा eight zero point two point eleven A यानी कि वाईफाई सिस्टम है, ठीक है। तो वाईफाई सिस्टम जो है वो कितने टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ पे होता है, ठीक है। अब इसकी पावर काफ़ी ज़्यादा है वाईफाई की, ठीक है। इसकी बैंडविड्थ काफ़ी कम है, हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की बैंडविड्थ है। लेकिन जो हमारा ultra wideband सिस्टम है उसमें हमने बैंडविड्थ बहुत ज़्यादा रखी है, लेकिन पावर बड़ी कम रखी है। Ultra wideband सिस्टम की बैंडविड्थ हम रख देते हैं सेवन पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़। देखो इतनी ज़्यादा बैंडविड्थ है गीगाहर्ट्ज़ में, ठीक है। तो अब इतनी हाई बैंडविड्थ रखी है हमने ultra wideband की, तो इसका मतलब है कि वाईफाई के कंपैरिजन में ultra wideband सिस्टम ज़्यादा स्पीड देगा क्योंकि बैंडविड्थ ज़्यादा है। पर हमने पावर बहुत कम रखी हुई है। पावर हमने जो 41.3 डेसिबल है उससे भी कम रखी है, इसलिए हमें लाइसेंस लेने की ज़रूरत नहीं है, लाइसेंस लेने की ज़रूरत नहीं है इतने वाइड बैंडविड्थ यूज़ करने के लिए। हम वाईफाई के केस में तो हम सिर्फ टू पॉइंट गीगाहर्ट्ज़ की बैंडविड्थ के अक्रॉस ही हम यूज़ कर सकते हैं। ऐसा तो है नहीं कि हम बहुत ज़्यादा बैंडविड्थ यूज़ कर पाएंगे हम फ्री में, क्योंकि पावर हाई है। लेकिन ultra wideband सिस्टम में हमने पावर इतनी कम कर दी, इतनी कम कर दी कि अब हम पूरा spectrum फ्रीली यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इसकी पावर नॉइज से भी कम है। जो 41.3 डेसिबल है ये एक्चुअली हम बैकग्राउंड नॉइस मान सकते हैं, इतनी तो बैकग्राउंड नॉइस ही होती है, उससे भी कम हमने पावर रख दी, तो हम फ्रीली सारा spectrum हम यूज़ कर सकते हैं। हमें कोई लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं इतने हाई बैंडविड्थ को यूज़ करने के लिए, ओके। और जबकि वाईफाई के केस में हम जो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ बैंडविड्थ होती है उसके अक्रॉस ही हम यूज़ कर सकते थे। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का spectrum होता है, उसके अलावा नहीं यूज़ कर सकते हम, क्योंकि फिर वो दूसरे सर्विसेज से इंटरफेयर करेगा। लेकिन ultra wideband दूसरे सर्विसेज से इंटरफेयर नहीं करेगा। तो बेसिकली क्या फिलोसफी है ultra wideband की, high bandwidth and low power. तो फायदा क्या क्या हुआ इस चीज़ का? सबसे पहला फायदा तो ऑब्वियस है कि we require no licence, no licence is required, ठीक है। दूसरा फायदा ये होगा इस चीज़ का कि हमें बड़ी लो पावर डिवाइसेस डिजाइन करनी है। अब बैटरी की बचत होगी हमारी, क्योंकि हमारा हम ट्रांसमिट करेंगे बड़ी लो पावर, तो लो पावर डिवाइसेस।
तीसरा जो सबसे बड़ा फायदा होगा इसका ultra wideband system का ट्रेडिशनल systems पे, कि इनहेरेंटली सिक्योर सिस्टम होगा। क्यों सिक्योर होगा? क्योंकि इतनी कम पावर पावर ट्रांसमिट कर रहे हैं हम कि इसको डिटेक्ट करना बड़ा मुश्किल है। इतनी लो पावर को डिटेक्ट करना बड़ा मुश्किल है, इसलिए ये ultra wideband system inherently secure system है। ठीक है, it is inherently secure system, क्यों इतनी इतनी लो पावर को कोई डिटेक्ट नहीं कर पाएगा। चौथा जो सबसे बड़ा फायदा है कि ये इंटरफेयर नहीं करेगा दूसरे सिस्टम के साथ। इतनी लो पावर है कि दूसरे systems के साथ ये इंटरफेयर नहीं करेगा, इसलिए इसमें लो इंटरफेरेंस होगी। It will not interfere with another systems, low interference. और एक सबसे बड़ा फायदा, सबसे इंपॉर्टेंट फायदा जो इसका होगा ultra wideband system का, ये मल्टीपाथ के अगेंस्ट हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करेगा। इस चीज को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे अब। It will provide immunity against multipath, it will provide exceptional immunity against multipath fading. कैसे, अब इस चीज को हम डिस्कस कर लेते हैं। सपोज करो ये हमारा ट्रांसमीटर है और ये हमारा रिसीवर है, ठीक है। अब दोनों के बीच कम्युनिकेशन करना है हमने, ठीक है। तो एक तो होगा, यहाँ से हमने सिग्नल भेजा रिसीवर को, एक तो होगा डायरेक्ट लाइन ऑफ साइट, जो डायरेक्ट सिग्नल जाएगा, ठीक है। पर बहुत से रिफ्लेक्शन भी होंगे, मान लो दीवार, इंडोर एनवायरनमेंट है और यहाँ दीवारें लगी हुई है, तो दीवार से रिफ्लेक्ट होकर भी सिग्नल जाएगा हमारे रिसीवर को, ठीक है ना। तो इस चीज को ड्रॉ कर लेता हूँ। तो हमारा दीवारों से टकरा के भी सिग्नल जाएगा हमारा रिसीवर को। ये पाथ वन है, ये एक दीवार से टकरा के गया, दूसरी दीवार से टकरा के गया सिग्नल। तो हमारा सिर्फ लाइन ऑफ साइट ही नहीं होगा, दीवार से टकरा के सिग्नल जाएगा हमारे रिसीवर को। इस वजह से क्या होगा, इस वजह से होगी इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस होगी, ठीक है। जब ट्रेडिशनल सिस्टम होते हैं जिसकी बैंडविड्थ बहुत कम होती है, यानी कि बैंड, लो बैंडविड्थ का क्या मतलब है, लो बैंडविड्थ का मतलब है कि पल्स ब्रॉडर होती है, ब्रॉडर पल्स होती है, उनमें इंटरफेरेंस ज्यादा होगी क्योंकि ये हमारा लो फ्रिक्वेंसी की पल्स है। अब इस केस में इंटरफेरेंस ज्यादा होगी क्योंकि, क्योंकि इसका टाइम पीरियड कम है। तो हो सकता है जो लाइन ऑफ साइट से गया और दूसरा जो पाथ वन से गया वो अपोजिट हो जाए सिग्नल, कि जब लाइन ऑफ साइट का सिग्नल जीरो है तो ये नेगेटिव है, नेगेटिव साइड में चले। ऐसा करने से दोनों का जब समेशन होंगे तो जीरो आ जाएगा सिग्नल। इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं मल्टीपाथ फेडिंग, कि दूसरे पाथ से जो सिग्नल आ रहा है वो डिस्ट्रक्टिवली इंटरफेयर कर जाएगा इसके साथ। इस चीज को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, मल्टीपाथ फेडिंग पे अलग से लेक्चर बनाएंगे, ठीक है। पर ये जो मल्टीपाथ फेडिंग इफेक्ट है ultra wideband system के केस में कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ultra wideband system की पल्स क्या होंगी, नैरो।
क्योंकि जितना ज़्यादा बैंडविड्थ होंगी उतनी नैरो पल्स हम ट्रांसमिट कर सकते हैं उसमें। ultra wideband के केस में हम वेरी नैरो पल्स ट्रांसमिट कर पाएंगे क्योंकि बैंडविड्थ बहुत ज़्यादा है। तो नैरो पल्स को रिजॉल्व करना आसान है, नैरो पल्स को रिजॉल्व करना आसान है मल्टीपाथ में। In ultra wideband system pulse will be so narrow, pulse will be so narrow that individual pulses from multiple paths, multiple path can be resolved independently. Her pulse को हम इंडिपेंडेंटली रिजॉल्व कर पाएंगे, इतनी नैरो पल्स होंगी ultra wideband के केस में। ठीक है, तो इस केस में फेडिंग का फैक्ट बड़ा कम हो जाएगा। इस केस में ultra wideband system में फेडिंग का फैक्ट कम हो जाएगा, लेकिन एक चैलेंज होगा हर इंडिविजुअल पल्स को रिजॉल्व करने का। वो चीज़ हम करेंगे रेक रिसीवर के through. Rake receiver, rake receiver क्या करेगा, मल्टीपल पल्सेस को रिसीव करेगा। रेक रिसीवर डिजाइन करेंगे हम ultra wideband system के केस में। पर शॉर्ट में बोलूँ तो ultra wideband system के केस में मल्टीपथ फेडिंग का फैक्ट रिजॉल्व करना आसान हो जाएगा क्योंकि पल्स बहुत नैरो है। जबकि ट्रेडिशनल सिस्टम, जो हमारे ट्रेडिशनल मोबाइल सिस्टम है, उसमें हमें क्या क्या नहीं करना पड़ता है मल्टीपाथ फेडिंग को रिजॉल्व करने के लिए। इक्वलाइजेशन करनी पड़ती है हमें, फिर हमें डाइवर्सिटी टेक्निक अपनानी पड़ती है, वो सब करने की जरूरत नहीं होगी हमें। ultra wideband system के केस में ना हमें इक्वलाइजेशन करने की जरूरत है, ना हमें डाइवर्सिटी टेक्निक अपनाने की जरूरत है। ठीक है, हम जस्ट रेक रिसीवर की हेल्प से रिजॉल्व कर पाएंगे। तो ये फायदा है ultra wideband system का सबसे बड़ा। अच्छा, हम अब चैलेंजेस देखते हैं कि चैलेंजेस क्या है ultra wideband system design करने में। फायदे तो बहुत है लेकिन चैलेंजेस भी है कुछ। क्या चैलेंज? सबसे बड़ा चैलेंज है जो ultra wideband system है यही है कि हमें नैरो पल्स जनरेट करनी है। जनरेटिंग नैरो पल्स खुद में एक बड़ा चैलेंज है क्योंकि जितनी नैरो पल्स जनरेट करनी होंगी उतनी फास्ट डिवाइसेस चाहिए होंगे, हमें फास्ट स्विचेस चाहिए होंगे वेरी नैरो पल्स जनरेट करने के लिए। तो generating narrow pulse is a challenge. ठीक है, ये खुद में चैलेंज है क्योंकि इसके लिए हमें फास्ट स्विचेस चाहिए होंगे, फास्ट सर्किट्स चाहिए होंगे। दूसरा बड़ा चैलेंज है रिसीवर डिजाइन करने का, रिसीवर डिजाइन करने का, क्योंकि बहुत लो पावर ट्रांसमिट कर रहे हैं तो हमें ऐसे रिसीवर डिजाइन करने पड़ेंगे जो इतनी लो पावर को भी सेंस कर पाए। तो रिसीवर डिजाइन का भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि जो इतनी लो पावर को सेंस कर पाए। ठीक है, और तीसरा है कि A to D conversion, analogue to digital conversion tough हो जाएगा इस केस में, क्योंकि अब हमने नैरो, बहुत नैरो पल्सेस बनानी है हमने, तो ए टू डी कन्वर्जन करना है हमने, एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्जन, उसके बाद डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्जन करना है, तो हमें नैरो पल्सेस बनानी है। तो अब हमारे सर्किट बड़े कॉम्प्लेक्स हो जाएंगे, कॉम्प्लेक्स सर्किटरी हो जाएंगी हमारी। तो प्रोसेसिंग बोल सकते हैं हम कि प्रोसेसिंग कॉम्प्लेक्स हो जाएंगी इस केस में। ठीक है, अच्छा अब हम यूज़ देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं हम। ultra wideband system हमारा रिप्लेस कर सकता है ब्लूटूथ और वाईफाई technology को।
Local area network, wireless local area network design कर सकते हैं हम इससे, wireless local area network design कर सकते हैं, ब्लूटूथ और वाईफाई को रिप्लेस कर सकता है, क्योंकि इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा स्पीड है। इसमें हम थाउजेंड एम बी पी एस तक की स्पीड गेन कर सकते हैं आराम से, थाउजेंड एम बी पी एस तक की स्पीड, क्योंकि इतनी बैंडविड्थ है, जबकि वाईफाई की स्पीड नहीं है इतनी। तो हम रिप्लेस कर सकते हैं इसको, वायरलेस लोकल एरिया नेटवर्क को ultra wideband system का यूज़ कर सकते हैं हम वाईफाई की जगह, ठीक है। दूसरा हम यूज़ कर सकते हैं इसका body area network, body area network design करने में, जैसे कुछ वियरेबल कंप्यूटिंग होगी, वियरेबल कंप्यूटिंग, वियरेबल डिज़ाइन करने हमने। एग्जांपल देता हूँ मैं, मान लो कोई पुलिस वाला है, हमने ऐसा सिस्टम डिज़ाइन करना है कि भाई पुलिस वाले की गन है, अगर उसके बेल्ट से निकल के थोड़ी दूर चली जाती है, पाँच मीटर दूर चली जाती है, तो कोई उसको यूज़ ना कर पाए, मतलब उसकी कोई चोरी करता है उसकी बंदूक की, तो उसको कोई यूज़ ना कर पाए कि पाँच मीटर के दायरे से बाहर चलेगी उसके बेल्ट से, तो कोई यूज़ ना कर पाए। ऐसे ऐसे हम बॉडी एरिया वाले सिस्टम डिज़ाइन कर सकते हैं UWB के थ्रू, ठीक है, क्योंकि फ्री लाइसेंस की जरूरत नहीं है ना हमें, तो जितने भी वेरिएबल हम इसके ultra wideband में हम डिज़ाइन कर सकते हैं, लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं है। तो ये वायरलेस लैन को में भी यूज़ हो सकता है, इसका बॉडी एरिया नेटवर्क में भी यूज़ हो सकता है इसका वेरिएबल्स बनाने के लिए, ठीक है। और हम वायरलेस डेस्कटॉप भी डिज़ाइन कर सकते हैं कि हमारे जो प्रिंटर प्रिंटर सारे कंपोनेंट्स है वो UWB के थ्रू जुड़े हो आपस में, तो वायरलेस डेस्कटॉप भी हम डिज़ाइन कर सकते हैं इसके अनुसार। तो ये कुछ एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, जिस जहाँ जहाँ यूज़ हो सकता है इस चीज़ का। अल्टीमेटली शॉर्ट में यही है कि भाई इसमें स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी हमारी, क्योंकि इतना हाई बैंडविड्थ हम यूज़ कर रहे हैं। सॉरी, मैंने एक चीज़ गलत कर दी लेक्चर में, मैंने UVW लिखा, UWB है, ultra wideband की शॉर्ट में क्या बोलेंगे हम, UWB बोलेंगे हम, U, UVW नहीं बोलेंगे, ओके, बाकी सब ठीक है। तो I hope आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा हो। Meet you next lecture.